कट कट संब नमस्कार दोस्तों दोस्ता हम बहुत बार अपने फ़ौन में अपने यूटुब चैनल को खोलना पड़ता है और अपने मैं बहुत सारी वीडियों को एडिट और अप्लोड करना पड़ता है लेकिन क्ल太陽 क्लाश flowers हमें YouTube Studio के एप में करने में दिखते होती हैं पहले तो YouTube Studio का desktop mode हमारे phone में भी खुल जाता था लेकिन अब ऐसा नहीं हो पाता है पहले हम जो आप क्रोम में जाकर YouTube dashboard टाइप करके search कर लेते थे और YouTube Studio का dashboard हमारे खुल के आ जाता था लेकिन अभी ऐसा नहीं होता है दोस्तों बने रही हमारे साथ है आज हम आपको ऐसी ट्रिक बताने वाले हैं जिसमें आप क्रोम ब्रावजर में desktop mode पर YouTube Studio को खुल पाएंगे तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्रोम ब्रावजर को उपन कर लिना है और search बार में YouTube.com लिख कर टाइप कर देना है जिसके बाए दोस्तों इस तरह से आपका नॉर्मल मोबाइल मोड में जो है YouTube खुल कर आ जाएगा इसको आपको यहां से यहां पर आपको अपने चैनल के लोगों पर क्लिक करना है और यहां पर आपको यूट्यूब स्टूडियो पर नहीं जाना है क्योंकि यहां पर भी आपको अगर क्लिक करेंगे तो यह आपको आपके यूट्यूब स्टूडियो के एप मर एप पर रिडायर कर देगा तो आपको क्लिक करना है अपना यूटूब चैनल के उपर यहां पर लिखा है यूटूब चैनल आपको इसके उपर क्लिक कर देना है यहां दोस्तों तो यहां पर आप जैसे ही इसके उपर क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह का आपका चैनल खुल कर आ जाएगा यहां पर आपको दिख रहा होगा कस्तमाईज चैनल लिखा होगा इसके उपर आपको क्लिक कर देना है इसके उपर जैसे क्लिक करेंगे आपका यह यह देखे यह देखे आपका जो है इस तरह से आपका Chrome ब्राउजर में ही आपका YouTube Studio खुल कर आ जाएगे डेक्स्टॉप मोड में अब आपको यहां पर जो भी कुछ भी करना है आप बड़े ही अराम से यहां पर कर सकते हैं आप कोई भी वीडियो अगर एडिट करना चाहें यहां आपने कंटेंट में जाएंगे और यहां पर आपकी सारी वीडियो इस तरह से आपको दिख जाएगी इस तरह से आपको जो भी कुछ भी अगर आप कुछ भी चेंज करना चाहें कुछ भी एडिट करना चाहें तो आप बड़ी ही आसानी से यहां पर आप कर सकते हैं कि दोस्तों पहले हम क्रोम में जाकर बड़ी आसानी से YouTube Studio को खोड़ पाते थी लेकिन अब यह जब से YouTube Studio का आप आ गया है तब से यह जो है कि वहां पर क्रोम में YouTube Studio कि नहीं कुलता है और एप में और मोबाइल एप में जाकर रिडारेक्ट हो जाता है तो इस तरह से आप यहां पर खूल कर आप कुछ भी अपने चैनल में जो भी कुछ करना चाहें कर सकते हैं यहां पर कुछ भी मोडिफाई करना चाहें जो भी कुछ कुछ भी करना चाहेंगे डेक्स्टॉप मोड में जो तो डेक्स्टॉप मोड में थोड़ी से आथानी जाती है होने को तो यह YouTube Studio में भी हो जाता है लेकिन उसमें कुछ लिमिटेशन होती है वहां पर पूरी तरह से नहीं हो पाता है तो इस तरह से आप यहां पर अपने दोस्तों यह थी छोटे सी वीडियो वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताना अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना तो मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए ठांक्स पार वाचिंग